नमस्कार, मैं हूँ प्रभा और आप देख रहे हैं इंडियन आर्मी जीके गाइड। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में और हम हाजिर हैं एक नए वीडियो के साथ जो कि top 65 current affairs of August 2018 से संबंधित है और आगे आने वाले सारे एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आपके डिमांड थे PDF के लिए, सो हमने ये वीडियो विथ PDF अपलोड किया है। आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, अंत में हम आपसे पूछेंगे कुछ सवाल और उनके जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप कर ज़रूर सेंड कीजिएगा। साथ ही साथ हम उन सवालों के जवाब भी बताएंगे जो आपसे हमने पिछली वीडियो में पूछ रखा था। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, एशियाई खेल 2018 का आयोजन कहाँ किया गया? तो आंसर हो जाएगा जकार्ता, इंडोनेशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई खेल 2018 में प्रारंभ के ध्वजवाहक कौन बने? तो आपका आंसर हो जाएगा नीरज चोपड़ा। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगस्त 2018 में पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ लिया? तो आपका आंसर हो जाएगा इमरान खान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगस्त 2018 में ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो आंसर हो जाएगा मॉरिशस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगस्त 2018 में भारत ने साइकिलिंग चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो आंसर हो जाएगा रजत पदक। एसो अल्बेन ने भारत को साइकिलिंग चैंपियनशिप में रजत पदक दिलाया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एशिया कप 2018 की मेजबानी किस देश ने किया? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगस्त 2018 में अमेरिका ने किस देश के सैन्य कमांडरों पर प्रतिबंध लगाया है? तो आंसर हो जाएगा म्यांमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका ने किस देश के आर्मी ट्रेनिंग पर अपने देश में बैन लगाया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य के स्वास्थ्य निदेशक ने डब्ल्यू एच ओ पुरस्कार जीता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दिल्ली। दिल्ली के एस के अरोड़ा को डब्ल्यू एच ओ पुरस्कार 2017 से 2018 में सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, विरासत के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए डिजिटल स्क्रीन का परिचालन किसके किसने किया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय रेलवे ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ग्लोबल लाइबिलिटी इंडेक्स 2018 में कौन सा शहर प्रथम स्थान पर रहा है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वियना, जो कि ऑस्ट्रिया की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में अरेथा फ्रैंकलिन का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा गायकी से। नेक्स्ट क्वेश्चन, पराग्वे के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो आंसर हो जाएगा मारियो अब्दो को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने हाल ही में ईरान एक्शन ग्रुप का गठन किया है? तो आंसर हो जाएगा अमेरिका ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के किस मंत्रालय ने वर्ष 2019 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित करने का प्रस्ताव रखा है? तो आंसर हो जाएगा कृषि मंत्रालय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुविधाजनक भुगतान के लिए आईआरसीटीसी ने किसके साथ समझौता किया है? तो आंसर हो जाएगा फोनपे के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, माली के राष्ट्रपति के रूप में पुनः किसे चुना गया है? तो आंसर हो जाएगा इब्राहिम बाकर देता को। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्तमान में फीफा रैंकिंग में भारत का स्थान कितना है? तो आंसर हो जाएगा छियानवेवां, यानी कि 96 नंबर पर है भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा TCS, Tata consultancy service. Next question, Atal Bihari Vajpayee को भारत रत्न किस वर्ष मिला था? तो आंसर हो जाएगा 2015 में, जबकि इसकी घोषणा जो है 2014 में ही कर दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के तिरपनवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने? तो आंसर हो जाएगा निहिल सरीन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय एक्सा ने जीवन ज्योति बीमा के लिए किस पेमेंट बैंक के साथ समझौता किया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एयरटेल पेमेंट बैंक के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में बीएसएनएल ने कौन सा वीओआईपी ऐप लॉन्च किया है? यहाँ वीओआईपी होगा, प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा विंक्स। जान लेते हैं वीओआईपी का पूर्ण रूप क्या है, तो वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल इसका पूर्ण रूप है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम के किस पूर्व कप्तान का निधन हुआ है? तो आंसर हो जाएगा अजीत वाडेकर का। अगला क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में आई दृष्टि नामक योजना शुरू की गई है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा तेलंगाना में।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के किस राज्य के सरकार ने ऋतु विमान नामक योजना शुरू की है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा तेलंगाना। दोनों क्वेश्चंस के आंसर्स हैं तेलंगाना, तो आप ध्यान देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में अल्बानी मेडिकल ग्रुप कुल कितने वैज्ञानिकों को सम्मानित किया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा तीन वैज्ञानिकों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य की सरकार ने police app dial hundred launch किया है? तो आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश की सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कोयला खनन के लिए एक सहायक कंपनी स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो आंसर हो जाएगा एनटीपीसी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, सड़क सुरक्षा अभियान के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो आंसर हो जाएगा अक्षय कुमार को। और यदि आपसे पूछ दिया जाए कि भारत के वीर अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो वहां भी आपका राइट आंसर हो जाएगा Akshay Kumar. Next question, Assam sports के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हिमा दास को। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय महिला क्रिकेट टीम के नए कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा रमेश पवार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीक टू मूव प्रतियोगिता का शुरुआत किसके द्वारा किया गया? तो आंसर हो जाएगा नीति आयोग के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दुनिया के सबसे बड़े हेल्थ केयर बीमा का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। Very very important question. Next question है, भारत ने नेपाल को तराई रोड परियोजना के लिए कितने मिलियन नेपाली रुपए का अनुदान दिया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 470 नेपा 470 मिलियन नेपाली रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन, डी वाला वेंकटेश वर्मा को किस देश के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रूस का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आनंदीबेन पटेल को किस राज्य के राज्यपाल के का अतिरिक्त कार्य प्रभार दिया गया है? कार्यभार दिया गया है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने भारत को बच, भारत से बच्चों को गोद लेने पर प्रतिबंध हटा दिया है? तो आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आईएनएस तरणी के सदस्यों के लिए बहादुरी पुरस्कार को किसने मंजूरी दी है? तो आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आईएनएस तरणी के सदस्यों का कैप्टन किसे बनाया गया है? तो आपका आंसर हो जाएगा वर्तिका जोशी को। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के किस राज्य ने सरकार भारत के किस राज्य के सरकार ने कन्याश्री के लिए आय की अंतिम सीमा को अ, हटाया है नहीं या घटाया है होना चाहिए? तो आपका नेक्स्ट आपका आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के सरकार ने सितंबर माह को पोषण माह का पोषण का माह के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? तो आंसर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के किस राज्य की सरकार ने बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना शुरू की है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी की गई ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2018 में कौन सा शहर पहले स्थान पर रहा? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पुणे और उसके बाद मुंबई और greater Noida. Next question, NDMC smart city परियोजना का उद्घाटन किसने किया? तो आंसर हो जाएगा राजनाथ सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, युवाओं को कौशल विकास का अधिकार प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वन्य जीव संरक्षण के लिए भारत के पहले जेनेटिक बैंक का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो आंसर हो जाएगा हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की पुलिस में भारत की पहली महिला बेस्ट टीम को शामिल किया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई टूर जीतने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय गोल्फर कौन है? तो आंसर हो जाएगा विराज मदप्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा की सरकार ने कितने जिलों में आयुष्मान भारत योजना लागू करने की घोषणा की है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 22 जिलों में। अगला क्वेश्चन है, भारत के सबसे धनी महिलाओं की सूची में प्रथम स्थान किसे प्राप्त हुआ है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अस्मिता वी कृष्णा को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य के हाई कोर्ट ने खुद को कानून अभिभावक घोषित किया है? तो आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किसने वाहनों को कलर कोडिंग के लिए मंजूरी दी है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट ने। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का सीईओ किसे घोषित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा आशीष कुमार भूटानी को। अगला क्वेश्चन, किस देश ने कोलकाता में वीजा आवेदन केंद्र खोला है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा इजरायल ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में वन को बढ़ावा देने के लिए, देश में वन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने कितने करोड़ रुपए का फंड प्रदान किया? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा छियासठ हजार करोड़ रुपए का। Next question, digital north east vision कहाँ जारी किया गया है? तो आंसर हो जाएगा गुवाहाटी में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रिक्स डेवलपमेंट बैंक ने किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एक्सिस बैंक के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत के लिए अपीलीय न्यायाधिकरण का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा मंजूला चेलूर को। अगला क्वेश्चन है हमारा, रोवर्स कप 2018 का खिताब किसने जीता? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा राफेल नडाल ने। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्था ने सूर्य को छूने के लिए पार्कर सोलर प्रोब लॉन्च किया है? तो आंसर हो जाएगा नासा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा मुकेश आर शाह को। अगला क्वेश्चन, बिम्स्टेक के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो आंसर हो जाएगा काठमांडू, नेपाल में। अगला क्वेश्चन, बार्सिलोना फुटबॉल टीम के कप्तान किसे घोषित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा लियोनल मेसी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी एस नायपाल का निधन हो हुआ है और उनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा लेखन से, वे एक लेखक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि मद्रास हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा विजया कमलेश ताहिल रमानी को। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, आपने इस वीडियो को अंत तक देखा। और आप पीडीएफ के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अब बारी हमारे कल के सवाल की, तो कल का पहला सवाल था कि संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रेफ्लेसिया। और कल का दूसरा सवाल था कि सूर्य का पलायन वेग कितना होता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बयालीस किलोमीटर प्रति सेकेंड। और हमने सूर्य का पलायन वेग पूछा था, बहुत सारे बच्चों ने पृथ्वी का पलायन वेग कमेंट किया था, राइट आंसर नहीं था वो। तो आप क्वेश्चंस पर ध्यान दें। हमारा आज का पहला सवाल है कि फ्रेंच ओपन 2017 के पुरुष विजेता कौन है और ऑस्ट्रेलियन ओपन 2017 के महिला विजेता कौन है? आप इन दोनों क्वेश्चंस के राइट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप कर जरूर सेंड करें। और दोस्तों, आपको यदि हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर ले ताकि हमारी अपकमिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।